जय हिंद दोस्तों, स्वागत है open study गुरुकुल परिवार में। 75 डेज english प्रैक्टिस चैलेंज में ये हमारी सेवेंटी नाइन्थ क्लास है, यानी कि पाँच छः क्लासेस और बाकी हैं, उसके बाद ये पूरी सीरीज़ कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। और ये एसएससी के सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट सीरीज़ है। अभी हाल ही में हमारा सीपीओ एग्ज़ाम होने वाला है और फिर कुछ दिनों के बाद जो है फेज़ टू का एग्ज़ाम होगा। तो सभी अपकमिंग एग्ज़ाम्स के लिए आप ये सीरीज़ कंप्लीट करके ज़रूर जाइएगा। वन वर्ड्स में ये हमारी चौथी क्लास है, हर क्लास में पचास क्वेश्चन होते हैं और ऐसी ऐसी हमने हर सेक्शन की पाँच पाँच क्लास आपको MCQs की प्रोवाइड करा रखी है, ठीक है ना। अगर आप में से कोई भी गुरुकुल ज्वाइन करना चाहता है सीजीएल 2024 के लिए, तो यहाँ पे आपको हॉस्टल क्लासेस, लाइब्रेरी, खाना, वाईफाई, स्टडी रूटीन, गाइडेंस सब कुछ आपको एक ही जगह मिलता है। आप ज़रूर जो है ज्वाइन करिएगा और आपके पास कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं। अगर ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं तो open study एप्लीकेशन पे हमारी क्लासेस चलती हैं। नया बैच जो चल रहा है वो है बैच नंबर सोलह, ये लाइव बैच है, आप ये ज्वाइन कर सकते हैं। सीपीओ वाले स्पेशल बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो उनका स्पेशल बैच है वीओडी बैच, ये ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है ना। देखिए ये है हमारी वन वर्ड्स की चौथी क्लास और इस क्लास का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है। आप देखोगे यहाँ पे लिखा हुआ है, पहला क्वेश्चन है existing in a land from the earliest times और from before the arrival of colonist. जैसे अगर कोई व्यक्ति पहले से, जब से वो जगह बसी है उससे भी पहले से रह रहा है, तो उस व्यक्ति को क्या कहेंगे। जैसे मान लो आज जंगल को काट के अगर कोई कॉलोनी बसा दी जाए तो उससे पहले भी वहां पे कुछ लोग रह रहे होंगे, उनको कहते हैं वहां पे नेटिव होते हैं ना, नेटिव। अब नेटिव में और अबोरिजिनल में थोड़ा सा फर्क होता है। जैसे कि मान लीजिए आपका घर यहाँ पे, आपने अपना घर बना लिया, जब से आपका घर बना है तब से आप रह रहे हो, आप नेटिव हो, आप यहाँ के निवासी हो। लेकिन उससे भी पहले जो लोग रह रहे हैं उनको हम एबोरिजिनल कहते हैं। दोनों सिनोनिम होते हैं एक दूसरे के, लेकिन एबोरिजिनल और नेटिव में क्या फर्क होता है। एबोरिजिनल का मतलब होता है वे लोग जो <clears throat> कॉलोनी बसने से पहले से रह रहे हैं, आदिवासी उनको कहा जाता है, ठीक है ना। यहाँ पे लिखा भी है कि उस जगह पे कॉलोनिस्ट से भी पहले से रह रहे हैं। कॉलोनिस्ट मतलब जो बाद में बसे हैं, जो नेटिव है उनसे भी पहले से जो लोग रहते हैं उनको अबोरिजिनल कहते हैं। हालांकि दोनों सिनोनिम है, दोनों के बीच का फर्क आपको पता होना चाहिए। एंशिएंट हम किसी भी चीज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं कि ये चीज़ बहुत ही एंशिएंट है, प्राचीन काल की है। ओरिजिनल होती है जो असली मूल है, ठीक है, ओरिजिन से रिलेटेड है। बाकी तो आपका सारे वर्ड्स के मीनिंग आपको पता चल गए। ये SSC chsl 2022 के सवाल हैं सारे के सारे, ठीक है ना। An eccentric manner of living, देखो एसेंट्रिक का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो विचित्र होता है, अजीब होता है।
एसेंट्रिक का मतलब होता है विचित्र, अजीब। अजीब जैसे कि अगर सभी लोग पूजा पाठ करते हैं, सभी लोग भगवान को या नियम कानूनों को मानते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं इन सबके खिलाफ चलते हैं, है ना, इनके बिल्कुल अपोजिट, तो उस व्यक्ति को हम बोहेमियन कहते हैं। क्या कहते हैं हम? बोहेमियन। एक ऐसा व्यक्ति जो रूल्स, नियम कानून, रेगुलेशंस किसी चीज़ को मानता ही नहीं है, उनके खिलाफ चलता रहे, ये कोई चीज़ नहीं होती, ऐसा कुछ नहीं होता, वैसा कुछ नहीं होता, ये सब, उसको हम कहते हैं बोहेमियन या आइकोनोक्लास्ट। दोनों सिनोनिम होते हैं, बट आइकोनोक्लास्ट ये होता है कि वो एक बोहेमियन तो मानता नहीं है, उनके खिलाफ चलता है। आइकोनोक्लास्ट उनके बिलीफ्स को ठेस भी पहुंचाता है, उल्टा सीधा गाली गलौज करेगा, मूर्तियों को तोड़ देगा, ये सब ऐसा करने वाला आइकोनोक्लास्ट होता है। अ सोशल अनकन्वेंशनल पर्सन, एक ऐसा व्यक्ति जो सोशल, जो सामाजिक चीज़ें हैं उनको मानता नहीं है, उनके साथ नहीं चलता है, दूर चलता है, अलग अलग। <clears throat> न्यूमिस्मेटिक्स होता है मुद्रा शास्त्री, एक ऐसा व्यक्ति जो मुद्राओं के बारे में उसको बहुत ज़्यादा ज्ञान होता है, उसको न्यूमिस्मेटिक कहते हैं। करेंसीज के बारे में बहुत ज़्यादा ज्ञान होता है। गवर्नमेंट होता है बहुत ज़्यादा खाने वाला, ठीक है, खाने पीने का बहुत बड़ा शौकीन होता है। और मिसेंथ्रोप होता है मानव जाति से नफरत करने वाला, सॉरी हाँ नफरत करने वाला। और फिलेंथ्रोप होता है मानव जाति से प्रेम करने वाला। तो आंसर हो जाएगा option number A. A small island, देखो एक तो आइलैंड ही होता है, और आइलैंड तो होता है पानी के बीच में जो जमीन होती है उसको कहते हैं द्वीप, है ना, आइलैंड एक बहुत बड़ी जमीन होती है, वहां पे लोग रह भी सकते हैं। और एक होता है छोटा सा टापू, मतलब वहां सर्वाइवल बस थोड़ा सा, मतलब कभी जैसे जरूरत पड़ जाए किसी को वैसा, बहुत छोटा सा, है ना, हल्का सा टापू जैसा होता है, उसको हम आइलेट कहते हैं। एक तो आइलैंड होता है, एक आइलेट होता है, ठीक है। आइलेट कहा जाता है, एक छोटा सा द्वीप होता है हल्का सा। लेगून होता है खाड़ी। क्लोसेट होती है कपड़े रखने की कबर्ड जो होता है, अलमारी, ठीक है। और एक होता है इस्थमस, ये होता है संयोग भूमि, यानी कि दो जगह एक जगह पर मिलती हैं, या वह जगह जहां पर कुछ चीज़ें मिलती हैं, लोग मिलते हैं, वो जगह जो मिलती हैं उसको संयोग भूमि कहा जाता है, इस्थमस। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाना है। होल्डिंग ऑन टू समथिंग और कीपिंग एन ओपिनियन विद डिटर्मिनेशन, एक ऐसा व्यक्ति है जो अपनी बात पे अडिग है, एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसने कुछ भी बोल दिया फिर सांसारिक सत्य हो गया वो, मतलब सबसे बड़ा सत्य यही है, इसके अलावा कुछ होता ही नहीं है, जो सब होता है बकवास होता है। ऐसे व्यक्ति को हम कहते हैं ढीठ, अपनी बात को मानने वाला और उससे अडिग नहीं है, वो उसी पर अडिग है, मतलब उससे हिलेगा नहीं कि नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता, बस जो मैंने बोला वही सत्य है। इस व्यक्ति को हम टीनेशियस कहते हैं, नखरेबाज कह सकते हो। टीनेशियस नखरेबाज नहीं, वो तो आ, आ, वो होता है क्या बोलते हैं, फास्टिडियस, वो तो क्या होता है फास्टिडियस होता है। एक होता है टीनेशियस, यानी कि जिद्दी आदमी, हटी कह सकते हो, ढीठ कह सकते हो, ठीक है ना, टीनेशियस हो जाएगा। और एक होता है ग्रेसियस, ग्रेस से बना है, ग्रेस मतलब होता है वह व्यक्ति जो विनीत होता है, यानी कि दयालु कह सकते हो।
क्या कह सकते हो? दयालु। टीनेशियस होता है दृढ़, यानी कि अपनी बात पर टिका रहने वाला। ऑब्नॉक्सियस होता है या जिद्दी भी कह सकते हो, वह व्यक्ति जो जिद्दी है। ऑब्नॉक्सियस होता है अप्रिय, घृणित, ठीक है ना, अप्रिय जिसमें, जिससे घृणा हो जाती है। और लोकेशियस होता है बहुत ज़्यादा बातचीत करने वाला, बहुत ज़्यादा बोलने वाला। अब परफेक्शनिस्ट, देखो परफेक्शनिस्ट जानते हो, वह व्यक्ति जिसको हर चीज़ परफेक्शन में चाहिए, मतलब ऐसा होना है तो ऐसा ही होएगा, उसको हर चीज़, हर चीज़ में वो थोड़ा सा ध्यान रखता है। तो परफेक्शनिस्ट का मतलब होता है सावधान, एक ऐसा व्यक्ति जो हर छोटी चीज़ में सावधानी रखता है, उसको हम कहते हैं अति सावधान, ठीक है, केयरफुल, अति सावधान, हर चीज़ को बहुत ज़्यादा बारीकी से जो है एग्जामाइन करता है। SSC chsl 2022, ठीक है, 10 दिसंबर 2022 में पूछा गया सवाल है। और ओमनीशिएंट होता है सर्वज्ञानी, सर्वज्ञानी वह व्यक्ति जिसको सारे संसार का हर चीज़ का ज्ञान है। और ऑप्टिमिस्ट होता है आशावादी, जो हमेशा पॉजिटिव पक्ष को देखता है। और एक होता है एम्बीडेक्स्ट्रस, एम्बीडेक्स्ट्रस होता है कपटी, यानी कि धोखेबाज, ठीक है जी। एक होता है नेक्स्ट, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है fail to notice, ignore, condone, यानी कि एक ऐसी चीज <clears throat> जिसको हम इग्नोर कर देते हैं, हमने नोटिस ही नहीं कर पाया उस चीज़ को, तो उसको हम क्या कहते हैं, ओवरलुक कहते हैं यार, सबको पता है। स्पेशली किसी गलती को, स्पेशली एक गलती को हमने इग्नोर कर दिया है ना, या नोटिस नहीं किया, तो उसको हम ओवरलुक कहते हैं, नज़रअंदाज करना। क्या करना जी, नज़रअंदाज करना, ठीक है। ओवरलाई क्या होता है, lie on the, lie on top of, overlie मतलब सबसे ऊपर। ओवरलॉन्ग होता है लंबा, और ओवरलाई होता है अति, बहुत ज़्यादा। Next, a room where dead bodies are kept until burial. देखो एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे क्या रखा जाता है, एक जो डेड बॉडीज होती हैं उनको रखा जाता है, शवगृह जिसको बोलते हैं, मॉर्चरी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, मॉर्चरी। मॉर्चरी होता है शवगृह जहाँ पे शवों को यानी कि डेड बॉडीज को रखा जाता है, ताकि इनका मतलब जब तक इनको बरी नहीं किया जाएगा तब तक रखा जाएगा, सेफ। सफारी होता है खिलाड़ी या यात्रियों का कारवां, खिलाड़ियों का कारवां निकलता है ना, उसको सफारी बोलते हैं। म्यूजियम संग्रहालय होता है, और सैनिटोरियम होता है सेहतगाह, सेहत मतलब हेल्थफुल, हेल्दी कह सकते हो, ठीक है, ये हेल्थ से रिलेटेड होता है सैनिटोरियम, ठीक है। सेहतगाह मतलब सेहत बनाने की जगह कह सकते हो। The action of demanding, sorry damaging, the action of damaging the good reputation of someone, किसी व्यक्ति की अच्छी रेपुटेशन बनी हुई है, बढ़िया गुड रेपुटेशन, और उसको खराब करना हो तो उसको क्या कहते हैं, डेलीगेट तो या डीजेनरेशन, डिफेमेशन, क्या कहते हैं, डिफेमेशन कहते हैं। उसको डिफेम कर रहे हो आप, यानी कि मान हानि, उसके मान में हानि लाना, उसके मान सम्मान में क्या करना, नुकसान कर देना।
ठीक है जी, तो ये हो जाएगा, समझ गए। डेलीगेट होता है प्रतिनिधि बनाना किसी को। डिजेनरेशन होता है बिगाड़ना, खराब करना, खराब करना, या हाँ घटना, बिगड़ना, घटना हो सकता है, डिजेनरेशन खराब होना भी बोल सकते हो। डिफेक्शन होता है भंग, या उसमें कोई खराबी होती है ना, उसको बोलते हैं डिफेक्शन। बोलते हैं ना ये तो चीज़ डिफेक्टेड है, तो डिफेक्टेड से बना है defection. An exaggerate statement not to be taken seriously और लिटरली। अगर कोई ऐसी चीज़ है जो बहुत ज़्यादा एग्जैजरेटेड है, बहुत ज़्यादा ज़्यादा बोली चाली वाली है, बहुत ज़्यादा बोली हुई है, उसको बहुत ज़्यादा सीरियसली नहीं लेना चाहिए, तो उसको हाइपरबोल कहते हैं। यार इसने तो अत्यधिक मात्रा में बोल दिया, ऐसा नहीं होता है, बहुत ज़्यादा किसी चीज़ में, ठीक है ना, बोल देना, ये होता है एग्जैजरेट, मतलब हाइपरबोल। ये तो हम अलंकार में भी पढ़ते हैं ना, फिगर ऑफ स्पीचेस में, ठीक है, फिगर ऑफ स्पीच में आपने पढ़ा होगा हाइपरबोल। और हाइपरटेक्स्ट होता है ये क्रॉस रेफरेंस, मतलब एक हाइपरटेक्स्ट होता है ना, क्रॉस रेफरेंस का मतलब जानते हो, एक दूसरे का जब क्रॉस रेफरेंस देते हैं कि सुनो तुम, मैं तुम्हें ऐसे करूंगा, तुम मुझे रेफर करना, तो क्रॉस रेफरेंस होता है हाइपरटेक्स्ट। एक होता है हाइपोक्रेसी, ये होता है ढोंग, पाखंड, झूठ, धोखा कह सकते हो, इसको कहते हैं धोखा, ठीक है जी। हम्म और हिप्पोक्रेट्स होते हैं, देखो हिप्पोक्रेट होते हैं, ये भी अनुयायी है, मैंने बताया ना, जैसे कि सेमरिया, यूटोपिया और ये हिप्पोक्रेट्स, ये भी एक वंश से ही बने हैं। जैसे यहाँ पे देखो हिप्पोक्रेटिक्स क्या होते हैं, पढ़ लो, medical practitioner who is regarded as the father of medicine, ये इनको फादर ऑफ मेडिसिन कहा जाता है हिप्पोक्रेट्स, जो हिप्पो के अनुयायी होते हैं। वैसे हिप्पो का मतलब होता है घोड़े, ठीक है ना, तो आंसर हो जाएगा इसका बी। कैंसिल और डू अवे विद, एक लॉ एक एग्रीमेंट को कैंसिल कर देना, इसका क्या होगा आंसर बताओ। देखो कैंसिल करना तो एब्रोगेट होता है, सबको पता है, किसी भी चीज़ को एब्रोगेट करना, कैंसिल करना, रद्द कर देना, अभिनिषेध करना या रद्द करना, किसी एग्रीमेंट को रद्द कर देना, कैंसिल कर देना, ये इसका मीनिंग हो जाता है जी, ठीक है ना। कैंसिलेशन होता है रद्द करना, लेकिन ये नाउन होता है, ये वर्ब है पहली बात, और दूसरी चीज़ कैंसिलेशन होता है पूरी तरह से, है ना, कैंसिलेशन किसी नॉर्मल टिकट्स वगैरह या किसी चीज़ को, लेकिन किसी नियम कानून को अगर एग्रीमेंट को कैंसिल करें तो उसको एब्रोगेट कहते हैं, ठीक है जी। अल्टीमेशन होता है चरमोत्कर्ष, सबसे अपर लेवल की चीज़, आखिरी, ठीक है, अंतिम। प्रोग्नो प्रो, प्रोपोगेशन होता है मोहलत यानी कि गुंजाइश, प्रोपोगेशन की भैया तुम्हें दो दिन और दिए, चलो कर लो, दो दिन में कर पाओ तो। To keep postponing doing a task later because you are lazy, अगर आप लेजी हो, स्टूडेंट्स की लाइफ में सबसे बड़ा काम ये होता है, हर काम को कल के लिए टाल देगा कि मैं इस काम को कल करूंगा, मैं इस काम को मंडे से करूंगा, मैं ये वाला चैप्टर मंडे से स्टार्ट करूंगा, मैं ये वाला सब्जेक्ट मंडे से स्टार्ट करूंगा। इसको कहते हैं प्रोक्रास्टिनेट। आपके आलसी होने की वजह से आपका जो काम पोस्टपोन होता है बार बार कि कल करूंगा, परसों करूंगा, मंडे से करूंगा, संडे से करूंगा, इसको कहते हैं procrastinate. Procrastinate, to keep postponing doing a task later because you are lazy. तो स्टूडेंट्स की लाइफ का सबसे बड़ा फैक्ट होता है, नहीं करना चाहिए। आज का काम है आज ही निपटाओ, तब बाकी का काम करना, समझे? तो प्रोक्रास्टिनेट कहते हैं इसको। <clears throat> ठीक है जी, प्रोक्रास्टिनेट, क्लियर। चलिए, ये हो जाता है टालना, किसी भी चीज़ को टालना। मल्टीटास्क होता है कई सारे कार्य एक साथ करना। लीव होता है छुट्टी। डिलीजेंट होता है मेहनती, वह व्यक्ति जो मेहनती होता है, ठीक है ना। आगे चलते हैं नेक्स्ट, अब अगला देखते हैं नेक्स्ट। एक और क्वेश्चन है, अ बैटल और एनीथिंग इन्वॉल्विंग और कॉजिंग मच ब्लड शेड। या तो एक युद्ध क्षेत्र है जहां पर बहुत सारा खून ही खून है, या कोई भी ऐसी चीज जिसमें खून खराबा हो, या तो युद्ध क्षेत्र हो या लड़ाई हो या कोई ऐसी चीज़ हो जिसमें खून खराबा बहुत होता है, उसको सेंजिनरी कहते हैं। और इसकी ट्रिक्स भी हमने बहुत बार बनाई हैं, इसको कहते हैं सेंजिनरी, यानी कि खून खराबा। ऑटोक्रेसी क्या होता है जी? ऑटोक्रेसी होता है एक तंत्र जिसमें एक ही व्यक्ति शासन करता है। सेंजिनरी होता है श्रापग्रस्त या खून खराबा कह सकते हो, ठीक है, इसको कहते हैं खून खराबा, इसको कहते हैं खून खराबा, ठीक है। इनएफेबल होता है अवर्णनीय, अवर्णनीय, ऐसी चीज जिसको हम वर्णित नहीं कर सकते, एक्सप्लेन नहीं कर सकते, इनएक्सप्लिकेबल होता है। रेड टेपिज्म होता है राजशाही, एकदम लाल फीताशाही, यानी कि टू मच ऑफिशियल। नेक्स्ट है आपका स्ट्रॉन्ग हॉस्टिलिटी। हॉस्टिलिटी जानते हो, हॉस्टाइल से बना है। हॉस्टिलिटी मतलब होती है शत्रुता। अगर आपकी कट्टर दुश्मनी है तो एनिमलिस्टिक, एनिमलिस्टिक होता है, एनोनिमिटी होता है, कॉमेटी या एनिमोसिटी। एनिमोसिटी हो जाएगा दुश्मनी, बैर, दुश्मनी, इसको कहते हैं दुश्मनी, ठीक है जी। एनिमोसिटी मतलब दुश्मनी। कॉमेटी होता है शिष्टाचार, जब आप कॉमेटी, कॉमेटी, हाँ कॉमेटी मतलब शिष्टाचार, सभ्यता। और एनोनिमिटी होता है गुमनामी। एनिमलिस्टिक होता है पाश्विक, ठीक है, जो पशु से रिलेटेड होता है। टू गिव अप कंप्लीटली और एग्री टू फॉरगो, या तो किसी चीज़ को त्याग देना या किसी चीज़ को त्यागने के लिए एग्री हो जाना, specially in favour of another, और वो भी किसी दूसरे के लिए कि चलो यार तुम्हारे लिए मैं इस चीज़ को त्याग देता हूँ, तो उसको हम क्या कहते हैं भैया, फॉरफिट कहते हैं, त्यागना, ठीक है। अर्थदंड नहीं, सरेंडर।
हाँ सही है, टू गिव अप कंप्लीटली, पूरी तरह से समाप्त करना। वैसे तो फॉरफिट भी त्यागना होता है, ठीक है, ये भी त्यागना होता है मेरे भाई, लेकिन ये कह रहा है कि गिव अप कंप्लीटली, आप किसी भी चीज़ को के लिए आप अपने आप को पूरी तरह से जो है गिव अप कर रहे हो कि भैया अब मेरे से नहीं होगा, मैं तो हार गया, आप देख लो अपने हिसाब से, है ना। ज़्यादातर लोग ऐसे करते हैं, हम लोग पढ़ाई में भी ऐसे करते हैं, अब मेरे से नहीं होगा, मैं पढ़ाई छोड़ रहा हूँ, ठीक है। ऐसे ही लड़ाई बड़ाई में भी हो जाता है, पढ़ाई में भी लड़ाई में भी, तो सरेंडर किया जाता है, ये सही है सरेंडर। हालांकि त्यागना भी होता है किसी चीज़ को, स्पेशली पैसे को, मनी को, जैसे कि आपका दो हज़ार रुपये थे मैंने त्याग दिए, चलो कोई बात नहीं मत देना, या फिर आपके दो हज़ार रुपये मैंने मार लिए, तो उसको बोलते हैं कि इसके पैसे मार लिए, इसने दो हज़ार रुपये छोड़ दिए, तो उसको बोलते हैं अर्थदंड, स्पेशली किसी चीज़ को त्यागना। लेकिन खुद को ही त्याग देना, खुद को समर्पित कर देना, वो होता है सरेंडर करना। कजिन सॉरी कोजाइन होता है, ये एक लोन का या लीज का साइन होता है, सिग्नेचर करना, को साइन करना, एक दूसरे के साथ साइन करते हैं ना वो। और वेव होता है छोड़ देना। Something that is capable of being accomplished, ऐसी कोई चीज जिसको पूरा किया जा सके, वो होता है फीजिबल। फीजिबल मैंने कहा भैया ये तो संभव है, फीजिबल है, पूरा करा जा सकता है। जी को अकॉम्प्लिश का मतलब होता है कंप्लीट किया जा सकता है। अनटेनेबल होता है अस्थिर, जो चीज़ अस्थिर है, टेनेबल नहीं है। और एक होता है रिवोकेबल, अस्थिर, ऐसी कोई चीज़ है जो स्थिर नहीं है, मतलब इरिवोकेबल है, सॉरी स्थिर है मतलब मूव नहीं करती, एक जगह पर है। रिवोकेबल होता है जो चेंज होती रहती है। एलिजिबल होता है योग्य, ठीक है जी, ये होता है योग्य। आगे चलेंगे next, having a feeling of guilt, जब आपको किसी भी अपराध का आपको कोई ऐसा लगता है कि मैंने कुछ गलत किया है, मैंने कुछ गलत किया है, उसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं रिपग्नेंस, रिमोर्स, रेस्टिट्यूशन या रिफलगेंस। भैया ये होता है आपका आत्मग्लानि, रिमोर्स ही होगा, ये रिग्रेट होता है, रिग्रेट होता है, ऑप्शन नंबर रिग्रेट लिख लेना यहाँ पे, ठीक है। जब आपको ऐसा लगता है पछतावा जैसा होता है ना, उसी को रिमोर्स कहते हैं। और रेस्टिट्यूशन होता है बहाली, जिसमें रेस्ट पर लोगों को छोड़ दिया जाता है ना, उसको बोलते हैं बहाली। रिफल्जेंस होता है चमक दमक, और रिपग्नेंस होता है घृणा, नफरत। A person who criticizes traditional beliefs and customs, अगर आपकी कोई परंपरा है, रिचुअल है, और आपके सामने कोई व्यक्ति आपकी जो है क्रिटिसाइज करता है कि नहीं ये जो बिलीफ है ये बकवास है, फालतू है, ये मक-, मक्कारगिरी है, इसको हेरेटिक कहेंगे, एब्सकंडर कहेंगे, आइकोनोक्लास्ट कहेंगे। वह व्यक्ति जो बिलीफ्स को क्या करता है, क्रिटिसाइज करता है, तो उसको आइकोनोक्लास्ट मैंने अभी अभी बताया था कि एक तो ऐसा व्यक्ति होता है जो उस चीज़ को मानता नहीं है, फॉलो नहीं करता, लेकिन आपको गाली गलौज नहीं करेगा, उसको बोहेमियन कहते हैं, जो खिलाफ चलता है कि भैया मैं तुम्हारे बिलीफ्स को फॉलो करूंगा ही नहीं। एक होता है फॉलो करने से भी रोकता है कि तुम ये मत करो, तुम्हारे भंग डालेगा, है ना, परेशान करेगा राक्षसों की तरह। आइकोनोक्लास्ट वो होता है, मूर्ति भंजक कह सकते हैं इसको, मूर्ति भंजक कहते हैं इसको।
एपोस्टल होता है प्रेरित, एक ऐसा व्यक्ति जो किसी चीज़ से प्रेरित है। और एब्सकंडर होता है भगोड़ा, जो भाग जाता है, छोड़ के भाग जाता है। हेरेटिक होता है वह व्यक्ति जो विधर्मी होता है, यानी कि धर्म के खिलाफ चलता है, उल्टा सीधा बोलेगा, वो होता है विधर्मी। ठीक है जी, चलिए। A poll taken of voters leaving, ये तो सबको पता है, एग्जिट पोल होता है कि भैया जब कोई व्यक्ति वोट करके, अब देखो चुनाव चल रहे हैं, चुनाव आने वाले हैं, तो जब वो व्यक्ति वोट दे के बाहर निकलेगा तो उससे पूछा जाता है कि तू किसकी वोट दे के आया। अब पता तो उसको भी नहीं पता, हो सकता है वो झूठ बोल रहा हो, हो सकता है वो सच बोल रहा हो, या उन्होंने पहचान लिया हो कि हाँ ये इसकी स्माइल से पता चल रहा है ऐसे करके, तो उससे अंदाज़ा लगाया जाता है कि जो लोग निकल रहे हैं वो किसकी वोट दे के आए हैं। इससे पता चलता है कि सबसे ज़्यादा वोट किसकी पड़ी है, लेकिन वो अंदाज़ा ही होता है, असली चीज़ तो कुछ और ही होती है। तो एग्जिट पोल होता है, उसी को हम पोल कहते हैं कि इससे पता चल रहा है मतानुमान, मतों से अनुमान लगाया जा रहा है कि कौन जीतेगा। सेंसस होता है जनगणना <clears throat> और रिजल्ट्स होता है परिणाम। कंसेंसस होता है आम सहमति, जिससे लोग सहमत होते हैं, सब लोग, ठीक है ना। Next, a formal statement testifying to someone's character and qualification. A formal statement testifying to someone's character, इससे किसी के कैरेक्टर और उसकी क्वालिफिकेशंस को पहचाना जाता है, तो उसको डॉक्यूमेंट कहेंगे, एफिडेविट कहेंगे, ऑब्वियसली उसको टेस्टिमोनियल कहेंगे। क्या कहेंगे इसको? कहा जाता है टेस्टिमोनियल। टेस्टिमोनियल होता है गुणों का वर्ण पत्रण। जैसे कि आप जब किसी दूसरी कंपनी में जॉब करने जाते हो तो जिस कंपनी में आपने पहले जॉब करी है वहां से ना एक आपका टेस्टिमोनियल लिखवाया जाता है कि आपको यहाँ पर नौकरी तभी मिलेगी जब आप पिछली कंपनी का टेस्टिमोनियल यहाँ पर ला के दोगे। अब आप पिछली कंपनी में जो है क्या करके आ गए, लड़ाई करके आ गए, उसने टेस्टिमोनियल में गलत भर दिया कि तो लड़का मक्कार है, काम वाम नहीं करता, तो फिर उसको हम कहते हैं कि भैया ये टेस्टिमोनियल, उसमें आपके गुणों का, आप कैसे नेचर के हो, आप कितना काम करते हो, इन सब चीज़ों का वर्णन होता है। एफिडेविट होता है शपथ पत्र, जिसमें आपको सरकार के प्रति उत्तरदायी होना पड़ता है कि अगर मैंने कुछ भी ऐसा किया तो फिर मुझे सजा मिलनी चाहिए। डॉक्यूमेंट होता है दस्तावेज, मैन्युस्क्रिप्ट होता है हस्त, अपने हाथों से लिखी हुई script. Making of a false document with a false signature, जब हम जालसाजी करते हैं, अपने नकली फर्जी डॉक्यूमेंट्स खुद से बना लेते हैं, उनको फॉर्जरी कहते हैं, धोखाधड़ी, है ना, इसको कहा जाता है फॉर्जरी। फॉर्जरी मतलब होता है जालसाजी, धोखाधड़ी। और रियूज होता है चाल, ट्रिक। इनसिंसियरिटी होता है निष्ठाहीनता, जिसके अंदर सिंसियरिटी ही नहीं है उसको कहते हैं निष्ठाहीनता। डिसेप्शन होता है धोखा, ठीक है, डिसेप्शन क्या होता है जी, धोखा होता है। और जालसाजी पता चली गया है। नेक्स्ट, अ लिस्ट और कलेक्शन ऑफ बुक्स और इंफॉर्मेटिव ग्राफिक्स, एक ऐसी लिस्ट, एक ऐसा कलेक्शन जो कि किताबों का कलेक्शन होता है जिसमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन होती है, उसको क्या कहते हैं? गैलरी, कैटलॉग। ऑब्वियसली क्या कहते हैं? कैटलॉग कहते हैं। इसको कहते हैं सूची। और ये स्पेशली सूची होती है किस चीज़ की? ये बुक्स की लिस्ट होती है, इसको कहा जाता है कैटलॉग। गैलरी में क्या होता है? एक तो गैलरी होती है निकलने वाली, एक गैलरी होती है a collection of footage, collection of pictures, इसको भी कहा जाता है गैलरी। हैमलेट, हैमलेट होता है एक छोटा सा गांव, मढ़ैया, एक छोटा सा गांव जिसमें दो चार छः घर होते हैं बस। बेल होता है गांठ, नोट। एसएससी सीपीओ 2022 के सवाल आ रहे हैं। Showing astute powers of judgement, जब आप किसी भी चीज में एस्ट्यूट पावर दिखाते हो जजमेंट की, क्लेवर या जुडिशियस, तो उसको श्रेक, श्रिप्ट, श्रीउड या श्रिक कहते हैं। श्राइक बोलते हैं ये बंदा तो बहुत ही कट्टर है अपने विचारों को लेके, है ना, तो इसको कहते हैं क्या? श्रीउड है, धूर्त है, चालाक है। अब देखो क्लेवरनेस, जुडिशियस, इसको कहते हैं धूर्त, या फिर कट्टर भी कह सकते हैं, कनिंग भी कह सकते हैं। एक ऐसा व्यक्ति है जो अपना बहुत चालाक है, चतुर है। एस्ट्यूट लिखा हुआ है यार, चतुर, ये क्या है? चतुर होता है, बहुत ही क्लेवर। तो समझ जाओ श्रीउड मतलब धूर्त भी होता है, मतलब वो आपको उल्लू बना जाएगा ऐसा व्यक्ति, इसको धूर्त कहते हैं। स्क्रिप्ट होता है सिकुड़ना, स्क्रिप्ट होता है सिकुड़ना या श्रिंक भी होता है। और श्रिक होता है एक प्रकार का पक्षी है, पक्षी का नाम है। एक श्रीक होता है किलकारी, जो बच्चे हंसते हैं रोते हैं उनकी जो किलकारी होती है ना, उसको कहा जाता है shriek. Evoking a keen sense of sadness और रिग्रेट, देखो evoking a keen sense of sadness और रिग्रेट, उसको पंजेंट कहेंगे, पॉइग्नेंट या इम्पैक्टफुल या अनअफेक्टिंग। बहुत कॉमन सा वर्ड है, आराम से बता सकते हो, बहुत बार पूछा भी गया है, ठीक है, बताओ, रिपीटेडली पूछा गया है वैसे। पंजेंट, पॉइग्नेंट, ठीक है, इम्पैक्टफुल, इवेक, इवोक, इवोक करना होता है जगाना, एक कीन सेंस ऑफ सैडनेस, जब आपके अंदर ऐसा लगता है कि मैं परेशान हो रहा हूँ, उदास हो रहा हूँ, डल हो जाते हो ना। पंजेंट तो देखो तीखा होता है, पॉइग्नेंट हो जाएगा। मार्मिक मतलब होता है उदासी कह सकते हो, ये होता है पंजेंट होता है तीखा एकदम चटपटा, इम्पैक्टफुल होता है प्रभावपूर्ण जिसमें प्रभाव होता है एक, और अनअफेक्टिंग होता है अप्रभावी जिससे किसी को कोई प्रभाव नहीं पड़ता। नेक्स्ट, प्रॉफिटेबल, यील्डिंग या फिर, अ, यील्डिंग फाइनेंशियल गेन। देखो जिसमें हमें क्या मिलता है, फायदा होता है, चाहे फाइनेंशियली, फाइनेंशियली स्पेशली, तो उसको ल्यूडिक्रस कहेंगे, और ल्यूक्रेटिव या ल्यूडिटी, ऑब्वियसली ल्यूडिक्रस कहेंगे, यही होता है फायदेमंद। ल्यूडिक्रस नहीं, सॉरी ल्यूक्रेटिव, ल्यूडिक्रस तो ऊटपटांग होता है, अजीब।
ये तो अजीब होता है, ये होता है ल्यूक्रेटिव। ल्यूक्रेटिव होता है फायदेमंद, यानी कि प्रॉफिटेबल, अगर कोई चीज़ ऐसी है जो फायदेमंद है। एक होता है ल्यूडाइट। ल्यूडाइट होता है a person oppose to new technology और वेज ऑफ वर्किंग। जैसे कि अगर कुछ भी आ गया, अरे यार ये एटीएम वीटीएम बकवास है, ये पेटीएम एटीएम सब बकवास है, कैश में बिलीव करता हूँ मैं तो, मुझे सब ये पसंद नहीं है। तो इन सब चीज़ों का ना विरोध करता है कि नहीं ये, ये यूपीआई वीपीआई ये सब बकवास है, ये खाते में पैसे आना ये सब कैश होना चाहिए हाथ में। और लूगर होता है कुली जो सामान उठाता है। Cause to continue keep up, अगर आप किसी भी चीज़ को मेंटेन करके रखते हैं, कॉज टू कंटिन्यू या कीप अप या प्रेजर्व, लगातार उसी चीज़ को करते रहते हैं तो उसको मेंटेन ही तो कहते हैं, मेंटेन कहा जाता है उसको। और एक होता है मैन, मैन स्टे। मैन स्टे का मतलब होता है आधार, मैन स्टे ये होता है, ये होता है मेंटेन करना, ये होता है मेनली मतलब मुख्य, और ये होता है main top. A platform around the head of the lower section of a sailing ships. देखो ये मेन टॉप होता है, अ प्लेटफॉर्म, एक ऐसा platform around the head of the lower, जो छोटे-छोटे, अ, सेक्शन होते हैं शिप्स के, जहाज सेल करते हैं ना, जहाज जो चलते हैं, सेल करना मतलब पानी में चलते हैं, उनके जो सेक्शंस होते हैं छोटे-छोटे, उनका भी एक हेड होता है, उस जगह को हम मेन टॉप कहा जाता है, उस जगह को मेन टॉप कहा। मेनली तो आपका जो होता है मुख्य रूप से एडवर्ब हो जाएगा, मेंटेन होता है बनाए रखना, जो कि इसका आंसर है। तो option C is the correct answer. A person who introduces the performers or contestants in, uh, con-, uh, contestants in a variety. बताओ इसका आंसर कौन बताएगा? A person who introduce the performers, calligrapher, compere, compare या साइफर। भैया जो कंटेस्टेंट्स को या परफॉर्मर्स को इंट्रोड्यूस करता है कि अब आने वाले हैं एक, अ, नेक्स्ट हमारे अभ्यर्थी, इनको कहते हैं कंपेयर। कंपेयर का मतलब है परिचायक, परिचायक मतलब उन लोगों को होस्ट करने वाला। कंपेयर जो होता है वो साथ में काम करने वाला व्यक्ति होता है, जो साथ में काम करता है। कैलीग्राफर कौन होता है? ये होता है सुलेखक, यानी कि वह व्यक्ति जो अच्छे से लिखता है, अच्छी लिखावट जिसकी होती है। साइफर होता है शून्य, शून्य का अंक। नेक्स्ट, टेकिंग हीड और केयर, वह व्यक्ति जो केयर करता है हर चीज़ की बहुत, या कह सकते हैं बीइंग कॉन्शियस। सीपीओ के क्वेश्चन हैं सारे के सारे। वह व्यक्ति जो क्या करता है भैया, कॉन्शियस रहता है, एकदम माइंडफुल कह सकते हो, सतर्क, सावधान, हमेशा हर चीज़ को लेके माइंडफुल है, ये बंदा सतर्क रहता है। आप कह सकते हो कि ये बंदा सतर्क रहता है हमेशा। माइंडलेस होता है जो ना समझ है, जिसके अंदर बुद्धि नहीं है। माइंड सेट जो होता है वो होता है मानसिकता, कि आपने अपना मानसिक माइंड सेट कर रखा है। और माइंड रीड तो आप जानते हैं, अपने मस्तिष्क को, दिमाग को पढ़ना होता है माइंड रीड।
The scientific study of worms और insects, the scientific study of worms and insects <clears throat> क्या कहेंगे उसको? एंटोमोलॉजी कहा जाता है इसको, कीटनाशक यानी कि कीट विज्ञान कहा जाता है। एंटोमोलॉजी होता है कीट विज्ञान। इंसेक्ट्स की या वर्म्स की पढ़ाई करते हैं। एसएससी सी पी 2022 का सवाल है। एनाटॉमी क्या होता है जी? शरीर की संरचना। जूलॉजी क्या होता है जी? प्राणी विज्ञान, प्राणी विज्ञान, ठीक है। जूलॉजी होता है प्राणी विज्ञान, मतलब जिसमें प्राणियों की, जीवों की विज्ञान होती है, जीवों के बारे में सिखाया जाता है। एनिमोलॉजी होता है द स्टडी ऑफ विंड्स, हवा, हवाओं के बारे में पढ़ाई की जाती है। Honour given for some achievement, honour given for some achievement, अगर आपने कोई ऐसा अचीवमेंट हासिल किया है तो आपको भारत रत्न, ऑस्कर अवार्ड ये सब मिलते हैं ना, राष्ट्रपति अवार्ड ये मिलते हैं। तो इनको क्या कहते हैं? इनको हम प्ले, प्ले कार्ड कहेंगे, लॉरेल कहेंगे, पार्टी कहेंगे, गिफ्ट। देखो पार्टी और गिफ्ट तो नहीं होगा, प्ले कार्ड और रॉयल इनकी मीनिंग समझ लो, अपने आप पता चल जाएगा। जो आपने अचीवमेंट हासिल किया है उसके लिए आपको जो मिलता है उसको हम क्या कहते हैं? लॉरेल। अब देखो लॉरेल वैसे देखोगे नाउन की तरह, मतलब इसका अगर खुद का मीनिंग, तो ये एक पौधे से जो है ना एक लिया गया है। लॉरेल के बहुत सारे प्रोडक्ट भी आते हैं, कॉस्मेटिक लॉरेल, ठीक है, बट उसका मीनिंग ये चेंज कर देते हैं, लो एरल ऐसे कर देते हैं, है ना। लेकिन लॉरेल होता है एक गौरव कह सकते हैं, गरिमा पत्र कह सकते हो, गरिमा पत्र ऐसे कहते हैं इसको, गरिमा पत्र यानी गौरव पत्र या गरिमा पत्र कहते हैं, यानी कि आपने कुछ गौरव कमाया है, कुछ गरिमा कमाई है, मतलब आपने एक रिस्पेक्ट कमाई है। और एक होता है चमक, चमकदार पत्तियों का एक पौधा होता है, एक पौधा होता है, पौवा लिखा है ना, पौधा होता है एक छोटा सा, उसके नाम पे लॉरेल लिखा हुआ है, ठीक है। वैसे इसका मीनिंग जो होता है ना, दोनों मीनिंग होते हैं, हालाँकि गलत तो नहीं लिखा है, बट दोनों मीनिंग होते हैं। एक पौधे के नाम पे इसका मीनिंग लिखा है, तो आंसर हो जाएगा लॉरेल। और प्ले कार्ड होता है घोषणा पत्र, जिसमें कुछ चीज़ें लिखी होती हैं कि आज से हम ये करने वाले हैं। बाकी वर्ड्स तो पार्टी गिफ्ट तो आपको पता है। Killing of a person by another, एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति के द्वारा मर्डर किया जाता है, उसको होमिसाइड कहते हैं, ठीक है। होमिसाइड मतलब मानव ही मानव की हत्या कर रहा है, तो मानव द्वेषी या मानव की हत्या। डेमोसाइड होता है, डेमो मतलब होता है लोग, बहुत सारे लोगों की हत्या कर देना, democide, murder of any person और पीपल बाय देयर गवर्नमेंट। डेमोक्रेसी से बना है डेमो, आप समझ सकते हैं, डेमो का मतलब लोग, लोगों को ही मरवा दिया सरकार ने। जेनोसाइड होता है नरसंहार, बहुत सारे लोग एक साथ मरते हैं, ये सरकार के द्वारा मरवाए जाते हैं। और एंथु, अ, यूथनेसिया होता है इच्छा मृत्यु, जैसा वो चाहता है वैसी मौत।
सीपीओ के क्वेश्चन चल रहे हैं भैया। The ducks were not afraid of the fast moving water. जो फास्ट मूविंग वाटर होता है उसको क्या कहते हैं? टोरेंट, करंट, फ्लड या ओवरफ्लो। सारे ही वर्ड मिलते जुलते हैं, लेकिन हमें क्या करना भाई, एक सटीक वर्ड बताना है। फास्ट मूविंग वर्ड जो होता है ना इसको कहते हैं टोरेंट, ठीक है। क्या कहते हैं इसको? टोरेंट। ये लाइट बिजली के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। वाटर और इलेक्ट्रिसिटी, वाटर और इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी के लिए भी, दोनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। इलेक्ट्रिसिटी का जो तेज बहाव होता है ना उसको भी टोरेंट कहते हैं। करंट भी होता है इलेक्ट्रिसिटी का, फ्लड होता है बाढ़ पानी बहुत सारा, और ओवरफ्लो होता है सैलाब जब पानी ऊपर से निकल जाता है उसको कहते हैं। Treat with a vaccine usually by injection to promote immunity against disease. बताओ, एक treat with a ex with a vaccine usually by injection, मतलब जब इंजेक्शन लगाया जाता है तो इनोकुलेट, इनेंडो, इनेमरेबल, सॉरी इनेमरेट, इन यही होगा टीका लगाना, इनोकुलेट ये होता है। बाकी इनेंडो तो व्यंग होता है, बकवास, फालतू, ठीक है, इसको कहते हैं बकवास, ये होता है बकवास। इनोक्यूलेट होता है टीका लगाना, यानी कि एक तरीके से वैक्सीनेशन कहते हैं इसको। और एक होता है इन्यूमरेट, इन्यूमरेट होता है असंख्य, जिसमें चीज़ें बहुत, संख्या बहुत ज़्यादा है, जिस चीज़ की संख्या बहुत ज़्यादा होती है। और इनोवेट होता है नया, इनोवेट क्या होता है? नया, ठीक है ना। A group of worshippers, pose, caravan, constellation या कांग्रेगेशन। कांग्रेगेशन होता है बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे लोग, है ना, बहुत सारे लोग होते हैं। कांग्रेगेशन कहा जाता है जो पूजा पाठ करते हैं वर्शिपर्स, उनका एक झुंड होता है जो एक जगह पर मिलता है, इसको कहते हैं संत सम, समागम। अगर आप लोग इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं तो आप इस आईडी को ज़रूर फॉलो करके मेरे साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको मैं मिलूँगा, आप मेरे से बातचीत कर सकते हैं, कोई भी चीज़ पूछनी है, सवाल जवाब आपके लिए फ़ायदेमंद। तो ये होता है संत मंडली, इसको कहते हैं संत मंडली, जहाँ पे बहुत सारे संत लोग मिलते हैं। कॉन्स्टिलेशन होता है तारा मंडल, जहाँ पे बहुत सारे तारे होते हैं। कैरावन होता है कारवां, जहाँ पर बहुत सारे लोग एक साथ निकलते हैं या फिर आ, बहुत सारे जानवर निकलते हैं या बहुत सारी गाड़ियाँ निकलती हैं। पोजेस होता है मेला। आगे चलो, a large group of people, बहुत सारे, देखो सारे के सारे क्वेश्चन एसएससी सीपीओ में पूछे गए हैं, है ना, तो आप देख पा रहे हो बहुत सारे लोगों का जो ग्रुप होता है, कॉन्वोकेशन, फ्लॉक, हर्ड या होड। हर्ड होता है, फ्लॉक होता है, ये सब देखो फ्लॉक भी होता है, कॉन्वोकेशन भी होते हैं, सब के सब होते हैं। बट यहाँ पे आप जो लगाओगे ना लोगों के लिए वो हर्ड लगाते हैं। हम लोग क्या लगाते हैं? हर्ड, ठीक है। हर्ड होता है भीड़, होड, होड एक तो H O A R D होता है होड करना, H O A R D होता है होड, ये होता है जमा करना, ये होता है जमा करना। एक होता है हर्ड, हर्ड ये वाला हर्ड, ये लोगों की भीड़ होती है, फॉर पीपल, ये होता है फॉर पीपल। पीपल के लिए अगर आप इस्तेमाल करोगे तो होर्ड करोगे, और जानवरों के लिए for animal, for animal, for animals. और पशुओं के लिए फ्लॉक भी होता है, पक्षियों के लिए भी होता है, पक्षियों या पशुओं का झुंड। और कॉन्वोकेशन होता है, ये दीक्षांत समारोह होता है जो हर यूनिवर्सिटी या कॉलेज में होता है, दीक्षांत, ठीक है, जब अंत होता है एक सेशन का। None of the countries involve in war were ready to broach, ready to broach. अब देखो यहाँ पे ना ये वन वर्ड है बट उल्टा है, मतलब वन वर्ड जो होगा वो आपका ऊपर लिख रखा है और, और जो स्टेटमेंट है वो नीचे लिख रखा है, ठीक है ना। तो बताइए क्या आंसर होगा इसका। जैसे एक होता है ना कि <clears throat> बहुत सारे लोग, देखो यहाँ पे उल्टा क्वेश्चन पूछ लिया है, है ना। आप ये कह सकते हैं कि जो भी चीज़ें बदल रही हैं आजकल वो बस यही है कि तरीका वो बदल दे रहे हैं पूछने का। जैसे अभी तक ये जो स्टेटमेंट था वो ऊपर था और वर्ड नीचे था, अब उसने वर्ड नीचे लिख दिया कि जो ब्रोच वर्ड होता है ना, ब्रोच, ये किसका मीनिंग है? क्या टर्न डाउन थॉटलेसली, नीचे की तरफ बिना सोचे समझे उतर के आना, ये होता है, या ब्रिंग अप फॉर डिस्कशन, या underestimate, underestimate the worth of, किसी चीज़ की चीज़ों को अंडरस्टिमेट करना या डिसरिगार्ड करना है बहुत बुरी तरीके से, नहीं। देखो यहाँ हो जाएगा आंसर आपका B, bring up for discussion, यानी कि एक चीज़ पर चर्चा करने के लिए, डिस्कशन करने के लिए सामने आना। तो हमने कहा कि यार ये चीज़ बुरी तो सबको लग रही है लेकिन इस पर विचार करने के लिए कोई सामने नहीं आ रहा, ठीक है ना। तो none of the countries involve in war were ready to broach, तो रेडी टू ब्रोच का मतलब होता है ब्रिंग अप फॉर डिस्कशन, ठीक है ना। हाँ, इसका मतलब होता है सामने आना, ब्रोच का मतलब होता है सामने आना या डिस्कशन करना कह सकते हो, ठीक है, डिस्कस करना कह सकते हो, डिस्कशन करने के लिए सामने आना, डिस्कस करना ये कह सकते हो, डिस्कस करना, ठीक है जी। Next, when her teacher calls her a person who can not be correct, uh, corrected, she laughs at herself. देखो अब यहाँ पे पूरे सेंटेंस या कॉन्टेक्स्ट से हमें कोई मतलब नहीं, हमें मतलब है सिर्फ यहाँ से कि a person who can not be corrected, एक ऐसा व्यक्ति जो कभी सही नहीं हो सकता, जो ठीक नहीं हो सकता, उसको हम क्या कहते हैं? Obedient, reformer, incorrigible. Obviously incorrigible is the correct answer, क्योंकि करेजिबल ऐसी चीज़ है जिसको आप बदल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, लेकिन इनकरेजिबल ऐसी चीज़ है जिसको आप चेंज नहीं कर सकते, असंशोधनीय है।
इनकरेजेबल है, समझ गए, अनचेंजेबल है, जिस चीज़ को चेंज नहीं किया जा सकता। और रिफॉर्मल है जिसको सुधारा जा सकता है, उसको रिफॉर्म किया जा सकता है। ओबीडियंट होता है आज्ञाकारी, जो बात को मान लेता है। और मैनेजेबल होता है प्रबंधनीय, जिसको प्रबंध किया जा सकता है, जिसको मैनेज किया जा सकता है। Seeing the danger of a group of a group governed by old people, एक ऐसी सरकार जिसको आ, पुराने लोगों को, वृद्ध लोगों के द्वारा चलाया जा रहा है। एथोक्रेसी, प्लूटोक्रेसी, जेरेंटोक्रेसी या ऑटोक्रेसी। ऑब्वियसली यार जेरेंटोक्रेसी होगा। जेरेंटोक्रेसी होता है वृद्ध लोगों के द्वारा चलाया जाने वाला शासन, जेरेंटोक्रेसी। प्लूटोक्रेसी होता है धन, धनी रिच मैन, जो रिच रिच पीपल होते हैं उनके द्वारा सरकार चलाई जाती है। और एडोक्रेसी होता है धर्म, धर्मतंत्र, यानी कि जिसमें धर्म के लोग जो होते हैं उसी धर्म के लोग होते हैं, वही शासन करते हैं। ऑटोक्रेसी होता है एक तंत्र जिसमें एक आदमी शासन कर रहा है, बाकी सब गुलामी। One who believes in his fate, वह व्यक्ति जो अपने फेट, अपने भाग्य में बिलीव करता है कि भैया मुझे नौकरी इसलिए नहीं मिली कि मेरे भाग्य में नहीं है, मैं बैठा हूं भाग्य यानी कि किस्मत के भरोसे, अगर किस्मत में होगा तो अपने आप आ जाएगा, नहीं तो नहीं आएगा। ठीक है, पुनीत सुपरस्टार की तरह, तो उसको फैटलिस्ट कहते हैं। फास्टिडियस होता है नखरेबाज, तुनक मिजाज, जिसके मिजाज बहुत ज़्यादा होते हैं। और फ्यूगेटिव होता है भगोड़ा, फैनेटिक होता है कट्टर, वह व्यक्ति जो अपनी चीज़ों को लेके बहुत ज़्यादा कट्टर होता है उसको कहते हैं जी फैनेटिक। ठीक है, next, take hold of forcibly और सडनली, सीज, लिबरेट, रिलीज या relinquish. Take hold of forcibly यानी कि किसी भी चीज़ को अचानक से क्या कर देना, छोड़ देना, या सॉरी टेक होल्ड कर लेना, होल्ड कर लेना, <clears throat> अचानक से क्या कर लेना, होल्ड कर लेना। जैसे कि मान लो आप कोई गैर कानूनी काम कर रहे हो और वहां पर अचानक से पुलिस आके आपको क्या कर लेती है, कब्जे में ले लेती है कि भागेगा नहीं कोई। ठीक है, तो उसी को कहते हैं सीज करना। Take hold of forcefully, forcibly, forcibly मतलब ताकत के साथ क्या कर लेते हैं वो, होल्ड ऑन, होल्ड ऑफ कर लेते हैं किसी भी चीज़ को अचानक से, वो भी आपको पता भी नहीं चला, है ना, सीज करना। लिबरेट होता है आज़ाद करना, रिलीज भी आज़ाद करना, रिलिंक्विश भी आज़ाद करना, सबका मीनिंग सेम है। सो डेलिकेट और precise as to be difficult to analyse और डिस्क्राइब। देखो भाई, अगर कोई ऐसी चीज़ है जो प्रिसाइज है, प्रिसाइज का मतलब होता है ना सटीक, ऐसी कोई चीज़ है जो सटीक है या डेलिकेट है, एकदम बढ़िया डेलिकेट है ना, नाजुक है और सटीक है, ऐसे कह सकते हैं, है ना। As to be difficult to analyse, जिसको आप एनालाइज नहीं कर सकते, बहुत कठिन है, है ना। सूटेबल, सबटल, कॉम्प्लेक्स या अरेन। ऑब्वियसली क्या कहेंगे हम इसको, सबटल तो कोमल होता है, ये हो जाएगा, सॉरी सब हाँ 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 हाँ, हाँ नाजुक होता है, सही है। डेलिकेट का मतलब होता है ना नाजुक, कमजोर, नाजुक होता है, सही है। प्रिसाइज, देखो कोई चीज़ प्रिसाइज है या फिर नाजुक है। नाजुक मतलब बहुत ही सॉफ्ट सी चीज़ है, जैसे कि कोई बच्चा है, छोटा न्यू बॉर्न बेबी है, तो हम उसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं कहीं वो भाग ना जाए, ट्रेन के नीचे ना चले, गिर ना जाए, चोट लग जाएगी, है ना। As to be difficult to analyse और डिस्क्राइब, जिस चीज़ को एनालाइज करना डिस्क्राइब करना क्या होता है, बहुत ही कठिन भी होता है, तो सबटल ही होता है। सबटल की डेफिनेशन सही है। उपयुक्त होता है, सूटेबल है। कॉम्प्लेक्स होता है कोई ऐसी प्रॉब्लम जिसका सोल्यूशन पॉसिबल ना हो। और एक होता है एनेग्राम। एनेग्राम होता है अ वर्ड और phrase formed by arranging, rearranging, a word और phrase formed by rearranging the letters of a different word. अगर दूसरे वर्ड के लेटर्स से बनाया हुआ शब्द है, जैसे मैंने कहा कि सीपीओ में से पी ले लिया, इसमें से आर ले लिया, ऐसे करके एक शब्द बना दिया, तो उसको हम कहेंगे क्या चीज़, एनाग्राम कहते हैं कि वर्ड्स, दूसरे वर्ड्स में से लिए गए लेटर्स से एक शब्द बनाया जाता है, उसको कहा जाता है। ट्राई हार्ड टू डू और अचीव समथिंग, ये तो हार्ड वर्किंग होता है। ट्राई हार्ड टू डू और अचीव समथिंग, किसी चीज़ को पाने के लिए मेहनत करना। हार्ड वर्किंग, एंडेवर, हाँ क्या हो जाएगा, एंडेवर होगा। हार्ड वर्किंग तो एडजेक्टिव है, वह व्यक्ति जो मेहनत करता है, ठीक है। और ये होता है प्रयास करना, ठीक है, नाउन। क्योंकि ट्राई हार्ड मतलब होता है एक तरीके से हम किसी भी चीज़ को पाने के लिए पूरा प्रयत्न कर रहे हैं, पूरा प्रयास कर रहे हैं। एंडेंजर होता है खतरे में डालना, जोखिम में डालना, और इंडेंट होता है मांग पत्र की हमारी ये डिमांड्स हैं, इनको पूरी करो। नेक्स्ट, हैविंग नो सिंपैथी, अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको किसी भी तरह की कोई सिंपैथी नहीं है, मतलब उसके अंदर दया है ही नहीं है, दयाहीन आदमी है, तो उसको मर्सीफुल कहेंगे या मर्सीलेस कहेंगे, कैलाउस कहेंगे, कठोर आदमी होता है, एकदम कठोर है, इसके अंदर दया ही नहीं है, ये है कृपालु दयालु आदमी। तो टेंडर होता है नाजुक, और कंपैशनेट होता है करुणामय, जिसको बहुत सारी करुणा है उसके अंदर, सिंपैथी है, जिसके अंदर नहीं है वो कठोर है, B option. One who is bad in spellings, एक ऐसा व्यक्ति जिसकी स्पेलिंग्स बहुत गलत होती हैं, जिसकी या तो राइटिंग बेकार है या कुछ भी गलत लिख देता है, उसको कैकोग्राफर कहते हैं। और कैलीग्राफर जो होता है वो इसका उल्टा होता है। कैलीग्राफर होता है अच्छा लिखने वाला, सुलेखक, अच्छी लिखावट उसकी। कैकोग्राफर है उसकी स्पेलिंग खराब होती है। A person who exhibits the traits of bad spelling, है ना, कैकोग्राफर होता है जिसकी स्पेलिंग खराब होती है। फोटोग्राफर जो फोटोज खींचता है, कोरियोग्राफर जो नृत्य सिखाता है, चौवनिस्ट होता है अंधराष्ट्रीयवादी, वह व्यक्ति जो अंधराष्ट्रीयवादी है, ठीक है।
हेटर्ड बताओ कौन बताएगा, हेटर्ड कौन होता है? हेटर्ड, हेटर्ड होता है एक ऐसा व्यक्ति जो मतलब नफरत करने वाला होता है। मैलेबल, मैलेवलेंस, हेटर्ड, मैलेवलेंस ही होएगा, ये होता है द्वेष, मैलेवलेंस। और मेलिएबल होता है लचीला, फ्लेक्सिबल। मैग्नानिमस होता है उदार बहुत ही। और मैलेप्रोपस होता है बेवक्त, यानी कि जो जैसे अभी बारिश हुई हमारे यहाँ ओले पड़ रहे हैं, पड़े थे कुछ दिन पहले, दो तीन दिन पहले, तो ये क्या है बेवक्त, यानी कि ये काम करने का सही समय नहीं था, इस काम के लिए उच्च समय नहीं था, लेकिन कर दिया। आगे चलते हैं। The main character in a story, जैसे कि एक बहुत अच्छी सी स्टोरी मैंने सुनाई, उसका मेन कैरेक्टर कौन है, ये है। तो उसका जो मेन कैरेक्टर है वो कौन है, एंटागोनिस्ट और प्रोटागोनिस्ट, लीडर और प्लेयर। तो क्या होगा उस मेन कैरेक्टर को क्या कहेंगे, लीडर तो नहीं कहेंगे, ये तो नेता होता है, ये होता है, अ, प्रोटागोनिस्ट हो जाएगा, प्रोटागोनिस्ट ये होता है नायक, नेता, नेता नहीं नायक मतलब हीरो। और लीडर होता है जो लीड करता है लोगों को। एंटागोनिस्ट होता है प्रतिपक्षी और प्लेयर होता है खिलाड़ी। प्रतिपक्षी का मतलब होता है जो खिलाफ चलता है, सामने जो लड़ाई करता है। A government that takes decisions based on the recommendations of state officials, एक ऐसी सरकार जो स्टेट ऑफिशियल्स जो होते हैं, नौकरशाही जो होते हैं, उनके डिसीजंस पे ही अपने डिसीजन लेता है, उनके कहने पर ही, तो उसको हम जेरेंटोक्रेसी तो बूढ़े लोगों का होता है, डेमोक्रेसी तो लोकतंत्र होता है, ऑटोक्रेसी एक तंत्र, ब्यूरोक्रेसी कहते हैं जो सरकार नौकरशाही होती है, जिस नौकर लोग जो करते हैं ना, नौकर मतलब स-, जो ऑफिशियल्स होते हैं, I S P C S जो होते हैं ना, उनके कहने पर जो सरकार चलती है, उनके रिकमेंडेशन पे। डेमोक्रेसी जिसमें लोग शासन चलाते हैं, हमारे यहाँ लोग शासन चलाते हैं। A large single detached house with single और डबल स्टोरी, एक ऐसा सिंगल और अलग सा घर होता है विद सिंगल और डबल स्टोरी, यानी कि या तो सिंगल स्टोरी होगी या मैक्सिमम डबल स्टोरी, मतलब दो मंजिला होगा, वरना बहुत चौड़ा चौड़ा सा होगा, उसको बंगला कहते हैं। बंगले में क्या होता है कि ऊपर तीन चार पांच बनाने की जरूरत ही नहीं है, उतनी जगह ही इतनी काफ़ी सारी, कुछ भी बनाओ उसमें। अपार्टमेंट होते हैं, एक अपार्टमेंट में बहुत सारे घर बना देना। स्वीट होता है कमरों का सेट, और पेंट हाउस होता है साइबान। पेंट हाउस होता है कि एक छत के सबसे ऊपर एक पेंट हाउस होता है, खुला खुला सा, उसमें सारी चीज़ें होती हैं। One who talks to oneself, वह व्यक्ति जो अपने आप से बात करता है उसको सोलिलोकिस्ट कहते हैं। अपने आप से बातें करने वाला सोलिलोकिस्ट, खुद से ही बातें किए जा रहा है उस व्यक्ति को हम सोलिलोकिस्ट कहेंगे। वेंट्रीलोकिस्ट होता है जो गरुणवादी होता है। गरुणवादी मतलब वेंट्री वैसी बातें करता है अलग टाइप की। <clears throat> वेंट्रीलोकिस्ट होता है गरुणवादी, मतलब एक तरीके से ऐसी बातें करेगा जो उसी के बातों में ही समझ में आ सकती है, मतलब उसी के जैसे लोग, जैसे कि एक तरीके से ना कोडिंग में बात करना। और लोग कॉलोक्विस्ट होता है बहुत अच्छी बातें करना, कॉलोक्विस्ट होता है बहुत अच्छी बातें, अच्छा वक्ता होता है। सोमनेलोक्विस्ट होता है नींद में बड़बड़ाने वाला। नेक्स्ट, ये सब सीजीएल मेंस के क्वेश्चन है, देख रहे हो अच्छे अच्छे वर्ड्स हैं। A book और set of books giving information on many subjects और on many aspects of one subject and typically arranged alphabetically. Glossary, dictionary, encyclopedia कहते हैं इसको। एक ऐसी किताब या एक ऐसा सोर्स जहां पे हर चीज का ज्ञान आपको यहाँ पे दिख जाएगा, हर चीज का ज्ञान। ग्लोसरी, डिक्शनरी, एनसाइक्लोपीडिया, इसको कहते हैं एनसाइक्लोपीडिया। और थ्री, थीसरी होता है, थीस, सॉरी, थीसरी, थीसरस, थीसरस होता है, ये इसमें होता है बहुत सारा ज्ञान, ये भी ज्ञान कोश होता है। जैसे बोलते हैं कि यार मैंने तो इस पर थीसिस कर रखी है, कि एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे बहुत सारा ज्ञान होता है उसको थीसिस कहते हैं, और बहुत पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स पे, अलग-अलग सब्जेक्ट्स पे जो ज्ञान होता है उसको एनसाइक्लोपीडिया कहा जाता है। डिक्शनरी होता है शब्दकोश, ग्लोसरी होता है शब्दावली। Symbols of royalty, symbols of royalty, sceptre क्या होता है, रेलिक, एम्बलेम और रेगलिया। बताओ, ये बहुत अच्छे वर्ड देखो, यह लिखा हुआ है SSC CGL mains, CGL mains 2022 के सवाल हैं, ठीक है। इसका आंसर बताओ, कौन बताएगा? सिंबल्स ऑफ रॉयल्टी बताओ। रॉयल्टी एक तो होता है आपका, जैसे आपका बहुत अच्छा एक पेशा होता है, जैसे कि रॉयल चीज़ें होती है उसको रॉयल्टी कहते हैं। एक होता है कि आप कुछ भी कर रहे हो उसका एक हिस्सा लाइफ टाइम तक अपने पास रहता है, उसका जो साइन होता है उसको क्या कहते हैं कि सुनो आपने ये काम किया, आपको अब इस चीज़ की रॉयल्टी मिलेगी, मतलब आपने ये काम किया अब आपको एक रॉयल्टी मिलेगी, बिना कुछ किए का ही मिल जाएगा, कि आप कुछ मत करो आपको इसका फ़ायदा मिल जाएगा, इसको कहते हैं रॉयल्टी। तो सिंबल्स ऑफ रॉयल्टी का मतलब स्कैप्चर होगा, स्कैप्टर, रैलिक, एम्बलेम या फिर रेगल। रेगलिया होता है, रेगलिया होता है इनाम, उपहार कह सकते हो, ये होता है उपहार, यानी कि बिना किए के लिए जो कुछ मिलता है ना उसको कहते हैं, बिना किए का कुछ मिलता है उसको कहते हैं उपहार। नेताओं को इनको मिलता रहता है ये सब इनाम, एम्बलेम प्रतीक, ठीक है, रेलिक अवशेष होते हैं, रेलिक होते हैं अवशेष, जो पुराने अवशेष होते हैं। ये हो गए आपके सारे के सारे क्वेश्चंस कंप्लीट, यानी कि 50 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, ठीक है। आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट, ठीक है, ये हो गया आपके कंप्लीट क्वेश्चन सारे आज की क्लास के। अगर आप लोग SSC CGL के लिए गुरुकुल ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके पास कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं, जहां आपको ये सारी सुविधाएं एक ही जगह पर मिल जाती हैं और अंडर गाइडेंस पढ़ने का मौका मिलता है, जिसमें आप डाउट्स भी ले सकते हैं, सब कुछ आपको हमारी तरफ से मिलता है। सारे सब्जेक्ट्स की गाइडेंस प्रॉपरली डिसिप्लिन में पढ़ाई होती है, 10 से 12-14 घंटे का इसमें स्टडी रूटीन फॉलो करवाया जाता है, सारी चीज़ें।
ठीक है जी। तो ये कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं, आप इन नंबर्स पे कॉल मैसेज करके जानकारी ले सकते हैं। अगर आप लोग english का कंप्लीट बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, अपने घर बैठे अपने फ़ोन से पढ़ना चाहते हैं, तो बैच नंबर 16 आप ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है जी, ये ज्वाइन कर लीजिए, ये अभी चल रहा है। और सीपीओ वालों के लिए अलग से बैच चल रहा है, ये ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट, ठीक है, ये हमारे जो है टेलीग्राम चैनल्स हैं, कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं, ये हमारा एप्लीकेशन है इसी नाम से। ठीक है जी, thank you so much, see you in the next session, bye bye, take care, जय हिंद।